prem sanatan tv में आपका फिर से स्वागत है। आज हम एक बेहद महत्वपूर्ण जानकारी लेके आए हैं। आज हम आपको बताएंगे कि आपकी समस्या का समाधान किस देवता की पूजा करने से होगा। यानी आपकी जो भी समस्याएं होती हैं उनके निराकरण के लिए अलग-अलग देवता होते हैं और अगर आप अपनी समस्या के अनुसार देवता का चयन करके पूजा करते हैं तो आपकी समस्या का समाधान शीघ्र होता है। Sanatan धर्म में भले ही 33 कोटि देवता बताए गए हैं, आप पूजा किसी की भी करते हो परंतु आपकी पूजा स्वीकार करते हैं वह परम पिता परमेश्वर जो अनादि अगोचर अनंत हैं। किंतु आज हम आपको बताएंगे कि आप किस समस्या के लिए किस देवता की पूजा करें। देश के कई श्रेष्ठ संतों के अनुसार आप जो पूजा करते हैं उसे करते रहें, किंतु किसी विशेष समस्या के लिए उसे जुड़े देवता की पूजा भी शुरू कर दें तो त्वरित लाभ प्राप्त होता है। आज हम यही बताने जा रहे हैं आपको। दुनिया में सबसे प्राचीन धर्म Sanatan ही है, जहां देवता और पूजा पद्धति भांति-भांति की हैं और यही वह धर्म है जहां आप अपनी स्वेच्छा से अपनी देवी देवता का चयन और पूजा कर सकते हैं। कैसे ये मान, मा, मान, मन और आत्मा का ही विषय होता है। कौन किस देवता को अपना इष्ट मानकर पूजा करता है, किंतु ऐसा भी बताया गया है कि कुछ विशेष कार्यों या समस्या के लिए विशेष देवता की पूजा की जाए तो त्वरित लाभ होता है। आज हम आपको कुछ विशेष समस्या के विवरण हेतु देवी देवताओं के बारे में बताएंगे जिसकी पूजा करने से आपको शीघ्र लाभ प्राप्त होगा। सबसे पहले अगर आपके जीवन में विघ्न बाधाएं आ रही हैं, बने बनाए काम बिगड़ रहे हैं या काफी प्रयास के बाद भी कार्यों में सफलता नहीं मिल रही है तो विघ्न विनायक गणेश जी की पूजा प्रारंभ करें, शीघ्र ही बाधाएं दूर होंगी। यदि किसी प्रकार की मानसिक समस्या है, घबराहट, बेचैनी, अनिद्रा, उन्माद, पागलपन, दौरा, यानी किसी भी प्रकार की मानसिक समस्या है तो भगवान शिव की पूजा करें, शीघ्र लाभ होगा। भगवान शिव शीघ्र स्वास्थ्य लाभ देंगे। आमतौर पर देखा गया है कि युवक हो या युवती, सब कुछ ठीक होने के बाद भी उनके विवाह में विलंब होता है, बात बनती नहीं है, शादी तय होकर टूट जाती है या उपयुक्त वर या वधू नहीं मिल पाते हैं।
सो विवाह में विलंब हेतु युवक माता दुर्गा की पूजा प्रारंभ कर दें। यदि युवक माता दुर्गा की पूजा करते हैं तो उन्हें शीघ्र ही उपयुक्त वधु प्राप्त होगी और उनका विवाह होगा। और अगर कन्या की विवाह में अड़चन आ रही है तो उसे तत्काल देवाधिदेव महादेव शिव की पूजा प्रारंभ कर देनी चाहिए। कहते हैं कि यदि कन्या शिव की पूजा प्रारंभ करती है तो यथाशीघ्र उसे उपयुक्त वर प्राप्त होता है और विवाह हो जाता है। यानी कि युवक मां दुर्गा की पूजा करेगा और कन्या शिव की पूजा करेगी। यदि कोई लंबे समय से शारीरिक व्याधि पीड़ा से परेशान है, शारीरिक पीड़ा, जोड़ों का दर्द, गठिया, घुटना, कमर दर्द, यानी किसी भी प्रकार की अगर शारीरिक पीड़ा है तो आप तुरंत हनुमान जी की पूजा अर्चना प्रारंभ कर दें। कहते हैं कि हनुमान जी की पूजा करने से शारीरिक व्याधि से यथाशीघ्र मुक्ति मिल जाती है। यदि आपके सामने धन समस्या, धन संबंधित कोई समस्या है, जैसे कि धन का अभाव है, अपव्यय है, पैसा आता है रुकता नहीं है, यानी धन संबंधित किसी भी प्रकार की समस्या अगर आपके सामने आ रही है तो मां लक्ष्मी की पूजा करें, यथाशीघ्र आपकी धन संबंधित समस्याओं से मुक्ति मिलेगी। यदि आप धर्म, अध्यात्म, मोक्ष और मुक्ति चाहते हैं तो भगवान श्री कृष्ण की पूजा करें। भगवान श्री कृष्ण की पूजा करने से आपको धर्म, अध्यात्म, मोक्ष की प्राप्ति होती है। तो ये वो कुछ ऐसी समस्याएं हैं जिन जिनसे जुड़े हुए देवताओं की यदि आप पूजा करते हैं, उनकी शरण में जाते हैं, तो आपको उन समस्याओं से तत्काल मुक्ति प्राप्त हो जाएगी।
यदि यह कार्यक्रम आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक कर शेयर जरूर करें। prem sanatan tv को सब्सक्राइब कर बेल आइकन का बटन जरूर दबा दें।